लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले भारत और आस्ट्रेलिया के बीच तीन मैचों की T20 सीरीज का दूसरा मैच आज गुवाहाटी में खेला जाएगा यह मुकाबला शाम साथ बजे से शुरू होगा इसे जीत कर एक शुन्य की बर्थ लेच की भारत ये टीम सीरीज पर कबजा करना चाहेगी वहीं आस्ट्रेलिया के पास सीरीज में खुद को बनाय रखने का आखरी मका है हाला कि बारिश की आशंका जदाई जा रही है बारसा पारा स्टेडियम में ये पहला इंटरनाशनल मैच होगा भारत अगर गुवाहाटी टी टुवेंटी जीत जाता है तो टी टुवेंटी में उसकी 51 जीत हो जाएंगी श्री लंका ने भी अब तक एटने ही इंटरनाशनल टी टुवेंटी जीते हैं हाला कि विनिंग पर सेंट टीम इंडिया का बेहतर है इसलिए वो तीसरे नंबर पर आ जाएगी टीम इंडिया ने अब तक खेले 84 टी टुवेंटी में से 50 जीते जबकि ये 31 हारे है उसका जीत का पर सेंट 62 है दूसरी ओर श्री लंका ने अब तक 96 टी टुवेंटी में से 51 जीती है और 43 में उसे हार का सामना करना पढ़ा उसका विनिंग परतिशत 54 है एक शुन्य से आगे चल रही टीम इंडिया अगर जीत हासिल करती है तो सतर साल में पहला मका होगा जब वेह उस्ट्रेलिया को लगातार 4 धुपक्षिय अंतराश्ट्रिय सीरीज में हराएगी भारत ने इस से पहले खंगारुओं को लगातार 3 सीरीज में हराया है इसमें 2016 में आस्ट्रेलिया में T20 सीरीज में 30 से अपने देश में टेस्ट सीरीज में 2 एक और इस बार वनड़े सीरीज में 4 एक से मिली जीत शामिल है